वेल्कम टू टू टॉटर सलूसन ड्रोन वीडियो कैमरे के बारे में आज हम बात करेंगे दोस्तों जब आप DJI कंपनी का फैंटम फोर्ड प्रो कैमरे खईते हैं तो उस समय यह बढ़िया काम करते हैं लेकिन कभी अचानक अपने आप इस पर फर्म वेयर अपडेट का सेंसर एरा और फारवर्ड सेंसर एरा का भी मेसेज आने लगते हैं उस में यहां कैमरा यहां ड्रोन इसका काम नहीं करते हैं जिससे क्रेट्स होने का डर अदर और्ढ़र होने का भी डर होता है आपके control से भी out of control होने कर डर रहता है यह जो error message आता है यह कई कराणर से हो सकता है इसका पहला कराणर यह हो सकता है कि आप high tension line 11,000 voltage या 300 voltage के नीचे में आप drone को operate कर रहे हो या high speed, high magnetic field के आसपास आप इस drone camera को operate कर रहे हैं तो यह तीनों message आ सकता है और firmware update या लगबग एक हपते बाद तो आना निश्चित है तो हम आपको यह तीनों error कैसे solve करेंगे अपने से यह हम आज आपको बताने जा रहे हैं आप इस video को पूरा देखते रहे हैं क्योंकि यह अगर आप नहीं सिखेंगे तो इसको बार बार किसी operator के पास किसी mechanic के पास ले जाएंगे और सारे तीन 4,500,000 रुपए का आपको हमेशा नुकसान होते रहेगा तो आप इस video को अंतम देखते रहे जिससे आप इस error को खुद अपने घर में बैट कर अपने computer के साहता से दूर कर सकते हैं दोस्तों यह तीनों error अगर इसमें रहेगा तो आप reception में अगर इस drone को आपरेट कर रहे हैं तो DJ की magnetic field इसे अपने तरफ खीचेगी आप इसे control नहीं कर पाएंगे और यह crash होने का डर बना रहेगा किसी भी pair या दिवाल की तरफ आप control नहीं कर पाएंगे यह अपने आप उधर जाके टकड़ा जाएगा आपको इस तीनों error दूड करना है और तीनों error आप इजी अपने से कर सकते हैं कि DJI assistant software road करने के लिए पहले आप ब्राजर खोलीजिए ब्राजर में डीजी आई कि वेब साइट में पहुंच जाइए उसका एड्रेस है dji.com dji.com उसके साइट में पहुंचेंगे आप तो यह उसके साइट खुल गई इसके साइट में consumer लिखा हुआ है consumer को आप क्लिक करेंगे consumer क्लिक करेंगे तो आपको अलग प्रकार का drone का सेंपल दिखेगा हमको phantom 4 में जाना है phantom 4 को आप क्लिक कीजिए phantom 4 क्लिक करने वाद phantom 4 का catalog आ जाएगा इसके नीचे आगे जाईए आप इसमें download लिखा होगा वहाँ पहुंचते हैं हमको इसके यहां पर डाउनलोड लिखा हुआ है इस डाउनलोड को आप क्लिक कीजिए डाउनलोड को क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि उसके नोट और मैनुवाल यह सब दिया हुआ है आगे जाईए यहां पर आपको यहां पर आपको मिल गया फेंटम 4 प्रो रिमोट कंट्रोल फ़र्मेयर है आगे जाते जाईए यह यह सब्टेयर लिखा हुआ है यह यह DJI Assistant 2 Release Note है और यह DJI Assistant 2 V1.2.3 सब्टेयर है इसमें जिप को अप्शन दिया हुआ है और EXE को अप्शन दिया हुआ है हम EXE को क्लिक कर लेंगे EXE क्लिक करने से आपके सिधा EXE आपके कम्प्यूटर में डाउनलोड जाएगा यह SEO फाइल हुआ आप SEO कर दी जाए इसको क्लिक कर दी जी आई असिस्टेंट सब्टेयर यह डाउनलोड हो रहा है सै तीस मिनट के लगभग आपके कि आपके इंटरनेट इस्पिट के उपर निर्भर करता है कि यह कितने देर में डाउनलोड होगा 207 एमबी का सब्टेयर है इसको आपको डाउनलोड करना है दोस्तों सब्टेयर डाउनलोड हो गया है यह आपके माई डाउनलोड फोल्डर में आपको मिल जाएगा या आप जहां एड्रेस दिये होंगे वहां पर यह डाउनलोड होगा आप उस एड्रेस में पहुंच जाएगे यह डी जे आई प्लस असिस्टेंट प्लस टू प्लस 1.2.3 वर्सन का सब्टेयर हमारे कम्पूटर में लोड हो गया है इसे आपको रन कराना है डबल क्लिक करके लन करा लिजे या ओपन कर लिजे यस रन करने हमको यस एसेप्ट आई एसेप्ट दे एग्रिमेंट नेश्ट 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 इंस्ट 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 इस्ट्रम विंडों सेवन हैं विंडों सेवन में या सौट्व एर इस्टाल होगा विंडों lishb रिया सर्भी सब्सक्रe 471 में यह सब्भी आज लैं होगा ते लिएयुका कि यह इस टाइब से ओपन होगा इसके बाद आगे क्या करना है वीडियो देखते रही है मैं बताते चलगता हूं दोस्तों आपका यह एरर बैकवर्ड सेंसिंग एरर कंपाक्स एरर और फर्म एरर अलग से बता रहा है जब आप यहीं सॉप्ट्रेट खोलेंगे तो आपका वर्ल और इस टेस्टस में आप नॉर्मर दिखा रहा है अपडेट की रिक्वाइड बता रहा है और केरिवर्ड कंपाक्स इसको भी इरर बता रहा है यह आप सब सॉप्ट्रेर की थुरूष से हम इसे अपडेट करेंगे कि अब अब कि अब कि कि साथ में जोए लीड दिये हुआ है कि इस लीड को आप कि इस फंटम फोर्ड के स्लाट में लगा दीजे कि लग जिया इसे नीचे लग दीजिए कि अब योज़ी अपने कंप्यूटर में कि योज़ी पॉर्ट में करें दीजिए कि अब इस्टॉप कंप्यूटर में इस्ट्राल हो गया है अब अपने साप्ट्यार को खोलेंगे यह सेशन डीजिए कि अब इस्टॉप्ट्यार को ओपन करेंगे अब कि अब करेंप्यूटर खूल गया यह कैमरा कि यह खूल गया है आपका कैमरा कि दोस्तों यह एड्रेस और पास्वर्ड आपको अपना साइन अप करने लेना है इसमें अपना पास्वर्ड बनाना है पहले अगर आप पहले से बना के रखें तो ठीक है वरना इस साइन अप कि साइन आप को क्लिक करेंगे जी दोस्तों यह एक नया फाइल पुला है इसमें आपका रजिस्टर करने के लिए आपको रजिस्टर करने के लिए इमेल एड्रेस पास्वर्ड और इंटर न्यू पास्वर्ड अगें और वेरिफिकेशन कोड दिया हुआ है इसे आप सब्मिट कर लेंगे इसकी सहायता से आपका लाग इन पास्वर्ड तियार हो जाएगा उसके लग वाद आवज़ुंद कर सकेंगे दोस्तों जब आप पास्वर्ड और अपने इमेल की साहतर से इस साफड़ेर में लागिन होंगे तो यह अपडेट का कंफर्म के लिए पूछेगा आप इसको कंफर्म करते जाएगे यह दाउन्नोडिंग सुरू हो गया है और यह थर्म वे अपडेट हो रहा है अपडेट अप्डेट कंफर्म कंफर्म एपडेट हो गया अब हम क्याई ब्रेसन मोड को क्लिक करेंगे एक टूटोरियर है कि कैमरे को किस प्रकार से मुवमेंट करता है यह आपको टूटर समझा रहा है कैमरे को आप मुवमेंट कैसे करेंगे कैसे पास ले जाएंगे मॉनिटर के पास कैमरे को एक बाब बैक से करना है एक बाब फ्रन्ट में करना है तो यह आपका टूटोरियर है नमबर वन नमबर टू देखिए यह नमबर टू है कैमरा इस पोजिशन से मुव कराना है आपको टूटोरियर टू में यह समझाया गया है कैमरा का मुँ किस टाइप से रहेगा तुटोरियर 3 देखिए यह देखिए कैमरा को अब इस तरीके से केरिब्रेशन में आपको मुँ कराना है यह आपका टुटोरियर है इसको ध्यान से देख लिजिए आगे मैं आपको आधिखाता हूँ कि यह द्यान देना है कि यह जो ग्रीन का बॉर्डर बना हूए है आपको कैमरे को वैसा पास लाना है तो जो अभी आपका रेड इंडिकेशन कर रहा है वो उसके अंदर उस साइज में आपको करना है उस साइज में आप करेंगे तो यह आपका क्रीन हो गया अब वो अब उसका डार्क हिस्सा को पीछा करते जाना है वो सॉप्टेयर अपने से अपने से यह स्पॉर्ट बना रहा है आपको ड्रोन को उसी के अनुसा ले जाना है एक बार नहीं होगा तो दो बार में कीजेगा दोस्तों कोई ठीकत नहीं है कैमरे का लेंस यह आपका स्टार्ट डाउनलोड कैमरा क्रीबेशन ओके कर दीजे फिर से वो कैमरा मूँ कीजे कि अपर आप अपर आप अपर आप को कि अपर आप में अपर इसक्रीन में में मेशेज देज़ते जाएगा उस मेसेज को ध्यान पर पढ़ें और उसक्री अनुसार्ण ड्रोन को मूव्मेंट कीजे डाउनलोड कैमरा क्रीबेशन कंप्रीट हो गया इस पर से ऐसा बेकवर्ड बेकवर्ड इमेज दोस्तों यहां पर ध्यान दीजेगा कैमरे का मूवमेंट बना हुए कि आपको कैमरा इस टाइप से पकरना है तो इस इमेज की सहता से भी लीजे आप और वो जो ब्लू डॉटेट बन रहा है ब्लू इस्पार्ट बन रहा है वो इस्पार्ट का आपको ड्रोन के दौरा पिछा करना है दोस्तों यह करिबेशन कंप्रीट हो चुका है देखिए कि प्रिबेशन फेल्ड हो गया कोई बात नहीं की से करेंगे कि प्रिबेशन नौ दोस्तों एक दो बार टैक्टिस से यह हो जाएगा एक वच्छन हमारा टैक्टिसियन कर रहे हैं एक नाम है मास्टर स्टीवम अग्ये सब थोड़ा कैमरे दर देखेंगे प्लीज तो इसमेंट की जिएंगे थेंक्यू एक बात जाएब मास्टर जिए झिल देखेंगे के लिए प्लीज खवका प्लीज जाएजे जाएवम प्लीन नौ दोस्तों एक प्लीजे दौर भीस्तों प्लीजे़ उएज़ कोई़ उन इसक्रणियों आएज़। बचल टो पिर करो दोगा नहा है कि बहुत मेहत के बाद के विश्म कंपीट वा 100 परसंट दोस्तों आपका दोनों साफ्टेर रेडी हो जया है इसे अन्ट प्लग तेज़े तो दोस्तों जो हम अब इसको चेक करेंगे पहले आप रिमोट को आउंग तीज़े कि उसके बाद अतना प्रों कैमेरा पहुंद कीजिए कि सब्सक्राइब खोलिया है कि यहां डेटेस फर्मिवेर आ रहे हैं एक बार इसो क्लिक करेंगे आप यहां इरर नहीं दिखा रहा है और इस्टेस में आपका सॉप्टेयर इंस्टाल हो चुका है रेडि टू गो आ गया आपका जो बैकवर्ड सेंसर इरर फारवर्ड सेंसर इरर केरी ब्रेसन इरर सब कुछ दूर हो गया है अब आपका जीपीएस को इंदिजार कर रहा है जीपीएस अटेश होते ही ग्रीन हो जाएगा रेडि टू गो आपको होम पाइंट रिकार्ड हो गया है और रेडि टू गो जीपीएस भी आ गया है और यह ग्रीन क्लियर हो गया है कोई भी एरर नहीं दिखा रहा है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करना लाइक करना और स्टेर करना ना भूलें थैंक यू